Indian Oil Corporation Limited पे मैं अठारह फरवरी को वीडियो रिकॉर्ड किया था फ्रेश बाइंग का, जिधर मैं खुद आपको बताया था दोस्तों एक सौ दस पे एंट्री ले लीजिए। एंड उसके बाद मार्केट में ट्रेंड रिवर्सल हुआ और स्टॉक गया था एक सौ आठ पॉइंट सेवन फाइव पैसा। इसके हिसाब से अगर आपने मेरा प्रीवियस वीडियो देखा है तो आप हंड्रेड परसेंट स्टॉक में एंट्री लिए है। एंड इधर मैं एंट्री देने का रीज़न क्या है, एंट्री देने का रीज़न यही है, स्टॉक के अंदर प्रीवियस ब्रेकआउट लेवल्स, उसके बाद भाग गया, उसके बाद इधर ब्रेकडाउन लेवल यहाँ पे पहला बना, यहाँ पे दूसरा बना। जैसे ही ब्रेकडाउन लेवल दूसरा बना, मैं क्या किया, मैं आप लोगों को एग्जिट करवा दिया, वो हमारा पच्चीस लेवल, ठीक है। प्रीवियस टाइम मैं एक सौ दस पे एंट्री दिया था, एक सौ अठारह टारगेट दिया, एक सौ बाईस प्रोफेशनल टारगेट दिया, एक सौ पच्चीस भी नहीं दिया, क्योंकि ये अगर ये लेवल को टच हो रहा है तो रिवर्स बाउंस बैक करना चाहिए एक सौ चालीस को जाने के लिए, वरना रिवर्स बाउंस बैक नहीं किया तो यहाँ पे बायर अटक सकता है, इसलिए मैं आपको टारगेट्स कम दिया इस बार, ठीक है। अभी एक सौ बाईस, एक सौ अठारह के लिए आप एक सौ पंद्रह, एक सौ चौदह पे फिर से एंट्री ले सकते हैं। क्यों एंट्री ले सकते हैं? क्योंकि stock mid of bottom fishing दिया है and R S I forty level direct break कर रहा है with loose candle formation, proper M A C D posture, जिसके क्लबिंग के बाद भी आपको स्टॉक में रैली आएगी। तो प्रीवियस टाइम जो लेवल्स बताया था उस लेवल्स के हिसाब से मैं आपको जो टारगेट्स दिया था, यहाँ पे एक सौ अठारह है, यहाँ पे एक सौ बाईस है, एक सौ बीस, यहाँ पे एक सौ अठारह है, यहाँ पे एक सौ बाईस है, ठीक है। अगर यहाँ से स्टॉक चाहे समझेंगे बायर कैच करके रिवर्सल जाना चाहता है तो इसे हंड्रेड रुपीज का लेवल ब्रेक करना होगा। ये लेवल ब्रेक करेगा तो इमीडिएट अठासी रुपीज मिलेंगे। इस अठासी पे हम लोग एवरेज करेंगे। पहली बात तो हंड्रेड ब्रेक नहीं करेगा, ये तो फुल कॉन्फिडेंटली बोल रहा हूं मैं। अगर ब्रेक कर गया तो हम लोग अठासी पे एवरेज करेंगे दोस्तों। टारगेट आपके एक सौ अठारह, एक सौ बाईस है। अगर एक सौ अठारह, एक सौ बाईस के बाद सस्टेन कर रहा है तो मैं और एक वीडियो रिकॉर्ड कर दूंगा सपोर्ट के लिए।
ये मेरा टेलीग्राम चैनल है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
Indian Oil Corporation Limited का ये पंद्रह मिनट्स का इंट्राडे कैंडल चार्ट है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। पंद्रह मिनट्स के हिसाब से अभी अभी देखिए दोस्तों, ये वाला ट्वेंटी फोर्थ का कैंडल है, ये वाला ट्वेंटी फिफ्थ का है, ये वाला ट्वेंटी एट्थ का है, ठीक है। अभी यहाँ पे इसका ब्रेकडाउन लेवल यहाँ पे बना एंड इसका ब्रेकआउट लेवल यहाँ पे बना।
अभी अपने ब्रेकडाउन लेवल के पास तक जाके ट्रेंड रिवर्सल किया, इधर इंट्राडे सेलिंग था। अभी इसका जो ब्रेकडाउन लेवल है टच कर गया एंड ब्रेकआउट लेवल नीचे है। इसका मतलब ये है कि ये हमें वेडनेसडे लाइव मार्केट में सेल देने वाला है। सिंपल समझ में आ गया। अभी यहाँ तो मैं बोल दिया सेल देने वाला है, सिंपल, आपको थोड़ा डिफिकल्ट लगा होगा। तो यहाँ पे साठ आर एस I break करने के बाद लेवल ऊपर जाते हुए ओवरबॉट पे प्रॉफिट बुकिंग हो रहा है, जिस वजह से स्टॉक आर एस I में भी रिवर्सल ट्रेंड ही है। प्लस लेवल पे इम्प्रॉपर रैली हो रही है, जिसका सेलिंग प्रेशर आपको मंडे लाइव मार्केट में ऑटोमेटिकली दिखेगा। तो हमारा आर एस I cell बोल रहा है, एम ए सी डी सेल बोल रहा है और हमारा इंट्राडे भी सेल बोल रहा है। तो मंडे लाइव मार्केट में बाइंग से ज्यादा सेलिंग पे फोकस करिए I O C। Twenty eight February twenty twenty two Monday, Indian Oil Corporation Limited का क्लोजिंग है one fifteen point zero zero पैसा। ये मैं टारगेट निकाल रहा हूँ for second March twenty twenty two Wednesday के लिए। वेडनेसडे लाइव मार्केट में आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी या सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, आप मेरे target and stop loss live market में लेकर चल सकते हैं दोस्तों।